कॉल सिरी नरेंदर मोजी अभूद्पूर संकट में हैं काफी ज्यादा संकट में है उन्हें इस गठ्वंदन से पेट में जो दर्ध हो रहा है तो उसका कोई इलाज उन्हें नहीं मिल पा रहा है और नहीं आगे कोई इसका समाधान उन्हें मिलने वाला है जबकि हमारा बना ये घटबंदन बर्तमान के साथ साथ भविस्य का भी घटबंदन है जो आगे चलकर उत्तर परदेश से भी यहां बीजेपी की संकिर्ण, जातिवादी, संप्रदाइग वे एहंकारी सरकार को जरूर उखार फैकेगा हलाके लोगों को ये भी मालूम है कि सिरी मोदी वे इनकी सरकार ने हमारे इस बने गटबंदन को तोड़ने वैसे नुकसान पहुचाने का भी हर वैग जतन किया है, प्रियास किया है कि उनके बस में जो उनके बस में था और इस करम में इनों ने अपनी सरकारी मशीनरी का भी अभी तक खूब जमकर दूर प्योग किया है लेकिन इनके इन सब हतकंडों के बाब जूद भी जब हमारा ये गटबंदन काफी मजबूती के साथ डटा रहा है तो अब तक के चार चरनों में बीजेपी को काफी पचारता हुआ लगता है हमें जो है बीजेपी को काफी पचारता हुआ लगता है पीछे जाता हुआ लगता है और अब परधान मंत्री सिरी नरेंदर मोदी ने सडियंत्र के तहत हमारी दोनों पाटियों में अर्थात बसपा बसपा में फूट डालों और राजकरों की निती अपनानी शुरू की है ताकि बाके के बचे तीन चर्णों के चुनाओं में बीजेपी अपनी कुछ इज़त बचा सके और इसी फूट डालों राजकरों की हतास निती के तहते कल परताब गड़ में इनों ने बसपा बसपा के बारे में वे सब बाते कही जो पूरे तोर से निराधार वे तथे हीन थ तथा उनका खास मकसद केवल यहां हमारी दोनों पार्टियों को आपस में लड़ाना व्या उनके समर्थ को भर्मीत करने का ही प्रयास करना था लेकिन सरी मोधी यह भूल गए हैं कि हमारा यह गड़ बंदन व्यापक जनहित वैदेश हित के लिए बीजेपी की जन विरोधी सरकार को उखाड फैकने के लिए ही बना है और इसके लिए गड़ बंदन की हमारी तीनों पार्टियां ही यहां हर प्रकार की अपनी कुर्बानी देती रहे हैं और आगे भी देती रहेंगी जिसकी खास वज़े से हमारे इस गड़ बंदन को भारी जन विश्वास वा समर्थन प्राप्त है जो बीजेपी के सर्वोच निर्थित के पेट में दर्ध होने का असली कारण यही है जनता भी इसे खुब समझती है और यही कारण है कि परदेश की सब समाज की दुखी जनता पूरी तरह से इस गड़ बंदन पर अपना आशिरवाद बनाये हुए है और इस संकल्ब के साथ काम कर रही है कि इस महीने 23 मही को बीजेपी गई और देश को एक निरंकुस्त वे एंकारी सरकार से मुक्ती मिली इसके इलावा केंदर में अगली सरकार वे अगले पीएम की परवाशिरी नरेंदर मोधिया एंड कमपनी के लोग ना करें तो यह ज़ादा ही इनके लिए भैतर होगा और अगली सरकार जरूर बनेगी और साथ ही जन हित वे देश हित को मजबूत बनाने वाली यह सर्व जन हिताए वे सर्व जन सुखाई की ही सरकार बनेगी और फिर देश में यह हर तरफ फैला खासकर भै गिरना संक्रिनिता का बादल अब जरूर छटेगा तथा अब तक घुट-घुट कर जीने वाली देश की लगभग 130 करोड जनता फिर यह खुली हवा में ही सांस लेगी जिसकी हमें यह पूरी पूरी उमीद भी है इसके साथ ही पूरा देश यह जानता है कि इस चुनाओं में हमारे गडवंदन ने यह उत्तर परदेश में भी कांग्रेस पार्टी के साथ किसी भी परकार का कोई चुनावी समझोता नहीं किया है और खासकर हमारी पार्टी आज भी अपनी पार्टी की सोच वे मूवमेंट के मामले में विसेश कर कांग्रेस वे बीजेपी को अर्थात इन दोनों पार्टीों को ही एक ही थाली के चट्टे बटे ही मान कर चलती है लेकिन इसके बाब जूद भी हमने देश में आम जनहित में खासकर बीजेपी वे आर्थास वादी ताफ्तों को कमड्योर करने के लिए यहां उत्तर परदेश की अमैठी वे राइबरेली लोगसबा की सीट को कांग्रेस पार्टी के लिए इसलिए छोड़ दिया था ताकि इस पार्टी के दोनों सर्वोच ने था जो इन दोनों सीटों से ही फिर से यहां लोगसबा काम चुनाब लड़ेंगे और अब वे यहां से लड़ भी रहे हैं तो वे कहीं इन दोनों सीटों में ही उलसकर ना रह जाए यदि ये अकेले ही ये चुनाब लड़ते हैं और फिर कहीं इसका फायदा बीजेपी उत्तर परदेश के बार जादा ना उठा ले इसे खास ध्यान में रखकर ही फिर हमारे बने इसका ड़बंदन ने ये दोनों सीट कांग्रेस पार्टी के लिए ही छोड़ी थी और वैसे मुझे ये पूरी पूरी उमीद है कि हमारे गड़बंदन का एक एक बोट और खास कर बीएसपी का अपना एक एक बेस बोट जिनकी संख्या अकेले यहां लगभग बाईस वे तेईस परतिक्षत हैं इन दोनों सीटो पर अमेटियो राइबरेली में तो ये सबी बोट तो हर हालत में यह इन दोनों सीटों पर कांग्रेस पार्टी के ही दोनों सर्वोच नेताओं को ही मिलने वाला है इसमें किसी को भी कोई संदे नहीं होना चाहिए और वैसे भी हमारा बोट जादा तर साइलेंट ही रहता है अर्थात अपने जादा दिखावे आदी के चकर में नहीं पड़ता है और वै अपनी नेता का इशारा समझ कर फिर अपना एक एक बोट उसी ही पार्टी के उम्मीदवार को दे देता है जिसको उनकी नेता दिलवाना चाहती है ये सब किसी से छिपा हुआ नहीं है इसलिए हमारी पार्टी का खास कर बेस बोट, अमेटी वे राइबरेली लोगसमा की सीप पर केवल यहां कांग्रेस पार्टी के ही दोनों उम्मीदवारों को ही जाने वाला है इसमें कोई दोराय नहीं है हलाके यहां अन्य समाज के जो भी लोग BSP से जुड़े हैं वे इन दोनों ही सीटों पर जाने वाले हैं उनका वी बोट इन दोनों सीटों पर ही मिलने वाला है इनी जरूरी बातों के साथ अब मैं अपनी बात ही समाब करती हूँ धन्यवाद